भारत के पूर्वी पड़ोसी देश में भारी अराजकता फैली हुई है। वहां सरकार नहीं है, संसद भंग हो चुकी है, सेना और पुलिस अराजक तत्वों को नियंत्रित करने की कोशिश नहीं कर रही है। बेशक समूचे बांग्लादेश में कर्फ्यू लगा हुआ है और आर्मी चीफ ने जल्दी ही हालात सामान्य होने की उम्मीद जताई है, मगर उद्योग धंधे बंद हो गए हैं। चटगांव सहित अन्य प्रमुख बंदरगाहों पर कोई कामकाज नहीं हो रहा है। ऐसी हालत में भारत से बांग्लादेश को रुई तथा cotton यार्न सहित अन्य उत्पादों का निर्यात स्वाभाविक रूप से ठप पड़ गया है। मसालों का भी निर्यात नहीं हो रहा है। जब तक वहां हालात सामान्य नहीं होते तब तक आयात निर्यात का कारोबार सुचारू ढंग से चलाना मुश्किल है। मालूम हो कि बांग्लादेश भारतीय रुई एवं cotton यार्न का सबसे प्रमुख आयातक देश बन गया है। केंद्र सरकार की आर्थिक एडवाइजरी में चेतावनी दी गई है कि बांग्लादेश में उपद्रव एवं अराजकता के कारण cotton यार्न का निर्यात बुरी तरह प्रभावित हो सकता है और इससे भारतीय कपास उत्पादकों तथा यार्न निर्माताओं की आमदनी पर प्रतिकूल असर पड़ सकता है। कृषि मंत्रालय को आगाह किया गया है कि व्यापार में लंबे समय तक व्यवधान पड़ने तथा निर्यात में गिरावट आने से भारत में रुई की आपूर्ति काफी बढ़ जाएगी और कीमतों पर गहरा दबाव पड़ सकता है। इसी तरह विदेश व्यापार महानिदेशक ने वाणिज्य मंत्रालय को आग्रह किया है कि बांग्लादेश के विषम हालात से भारत का आयात निर्यात कारोबार प्रभावित होगा। भारत में बांग्लादेश से अनेक आवश्यक वस्तुओं का आयात किया जाता है, जिसमें रुई से निर्मित वस्त्र, एयरक्राफ्ट तथा स्पेसक्राफ्ट के कल पुर्जे, जूट, चमड़ा, चप्पल, जूते एवं समुद्री उत्पाद आदि शामिल हैं। भारत से बांग्लादेश को रुई एवं cotton यार्न के अलावा मसालों, मक्का तथा oil मील आदि का निर्यात होता है। पहले चावल, गेहूं एवं चीनी आदि का निर्यात भी बड़े पैमाने पर होता था, अब इस पर प्रतिबंध लग गया है। Bureau report, Market Times TV.